Hello friend, welcome to my YouTube channel DK life study में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम टेंथ क्लास का हिंदी का बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्टिव के साथ आए हैं जो आने वाले 2022 एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊँ आप तक पहुँचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं सात सात लेसन आज लेकर आए हैं, जिनका शीर्षक हिरोशिमा, लेखक है सच्चिदानंद हीरानंद वत्स्यायन हैं, जिनका जन्म सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह को कसिया के कुशीनगर में हुआ था। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं विस्तार पूर्वक। आज हम लोग हिंदी का काव्य खंड का लेसन सात लेकर आए हैं। अगर आप इसका पहला लेसन नहीं देखे हैं तो हमारे वीडियो में जाकर आप देख सकते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं आज हम लोग पाठ सात लेकर आए हैं, शीर्षक हिरोशिमा और लेखक है सच्चिदानंद हीरानंद वत्स्यायन अज्ञेय, जिनका पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वत्स्यायन अज्ञेय। इनका जन्म हुआ था सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह कसिया के कुशीनगर में। इनका मृत्यु चार अप्रैल उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को हुआ था। तो चलिए फ्रेंड, विस्तार पूर्वक देखते हैं। आज हम लोग हिंदी का काव्य खंड का सब्जेक्टिव लेकर आए हैं जो आने वाले 2022 एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं। पहला प्रश्न है कि कविता में प्रथम अनुच्छेद में निकलने वाला सूरज क्या है और वह कैसे निकलता है। तो देख सकते हैं फ्रेंड कि कविता के प्रथम अनुच्छेद में निकलने वाला सूरज मानव निर्मित विनाशकारी परमाणु बम है। जब इसे कहीं गिराया जाता है तो अभी से विनाशकारी किरणें निकलती हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि कवि अज्ञेय ने अपने प्रथम अनुच्छेद में निकलने वाला सूरज यानी विनाशकारी परमाणु बम जो 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर गिराया गया था अमेरिका द्वारा परमाणु बम, उसी के बारे में कवि अपने प्रथम अनुच्छेद में कहते हैं। तो चलिए फ्रेंड, देखते हैं विस्तार पूर्वक। देख सकते हैं फ्रेंड, विस्तार पूर्वक देख सकते हैं फ्रेंड कि सूरज मानव निर्मित विनाशकारी परमाणु बम है, यानी परमाणु बम को कवि ने सूरज का नाम दिया है। जैसा कि देख सकते हैं कि मानव निर्मित यानी मानव के द्वारा बनाया गया था सूरज, जब इसे कहीं गिराया जाता है तो भी विनाशकारी किरणें निकलती हैं और जीव जंतु तथा पेड़ पौधों को जलाकर राख बना देता है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि अज्ञेय जी ने किस तरह 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर गिराया गया परमाणु बम इतना ही विनाशकारी था जो चंद मिनटों में मानव को भाप बनाकर सोख गया। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं विस्तार पूर्वक दूसरा नंबर प्रश्न। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं दूसरा नंबर प्रश्न। दूसरा नंबर प्रश्न में है फ्रेंड, देख सकते हैं कि छाया दिशाहीन सब और क्यों पड़ती हैं और स्पष्ट करें। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड, जैसा कि देख सकते हैं कि छाया दिशाहीन सब और इसीलिए पड़ती हैं कि सूरज नहीं उगता था। सूरज के उगने पर जब प्रकाश फैलता है तो वह भी वह भी हुई सूरज की विपरीत दिशा में छाया बनती है। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि जो सूरज प्राकृतिक के द्वारा उगता है तो देख सकते हैं फ्रेंड तो इसके विपरीत दिशा में छाया बनती है। और यहाँ पर देखिए क्या बताया गया है, लेकिन यह प्रकाश मानव निर्मित बम क्यों गिराया गया था? गिराने के बाद विस्फोट हुआ, वह सारा शहर प्रकाश में डूब गया, जिनके कारण छाया नहीं बन पाई। देख सकते फ्रेंड, जो 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया गया था, हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया गया था, परमाणु इतना विशाल था जिसकी तबाही से पूरा शहर मानो त्राही त्राही मच गई, चारों तरफ चारों तरफ लाश ही लाश और किसी का कोई दर्द सहने वाला नहीं था। सभी अपने दर्द में मगन थे क्योंकि इतना विशाल परमाणु था जो चारों तरफ तबाही मचा दिया। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न में। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में क्या है फ्रेंड, देख सकते हैं, देख सकते हैं फ्रेंड कि तीसरा नंबर है कि प्रज्वलित क्षण में दोपहरी से कवि का आशय क्या है। देख सकते हैं फ्रेंड, क्योंकि अमेरिका द्वारा हिरोशिमा पर दोपहर में ही परमाणु बम गिराया गया था। देख सकते हैं फ्रेंड, क्योंकि 6 अगस्त 1945 की दोपहर के दिन ही परमाणु बम गिराया गया था। कुछ क्षणों में उखाड़ होने वाला सूरज वह प्रकाश इतिहास बनकर रख दिया। जैसा कि देख सकते फ्रेंड कि मानव के द्वारा यह बम बहुत ही विशाल और विनाशकारी बताया गया है, जो कुछ ही क्षण में, कुछ ही क्षण में हिरोशिमा की जनता को वहाँ का एक इतिहास बना दिया। जो देख सकते हैं इस कविता के माध्यम से अज्ञेय जी ने उस घटना का वर्णन किया है। देख सकते हैं बहुत ही विनाशकारी घटना है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नीचे में, नीचे में देख सकते हैं फ्रेंड जैसा कि उस समय हिरोशिमा वासी इस दुख को झेलने के लिए अपना स्वर सर्वस्व अर्पित कर दिया। मतलब देख सकते हैं फ्रेंड कि उस समय बहुत ही बहुत ही भयानक दुख झेलने के लिए अपना सब कुछ अर्पित कर दिया, लेकिन आने वाली एक नई पीढ़ी को धड़कते हुए आग का शिकार बन गई और रह गई थी। देख सकते हैं फ्रेंड जो वहाँ पे जो हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया गया था, जो आने वाले पीढ़ी आने वाले पीढ़ी को भी उसका खतरा बना रहा। और देख सकते हैं फ्रेंड कि हिरोशिमा जो जापान में है, वहाँ पर अमेरिका द्वारा 6 अगस्त 1945 ईस्वी को यह परमाणु बम गिराया गया था। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं विस्तार रूप में। तो देख सकते हैं फ्रेंड कि चौथा नंबर में, तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि मनुष्य की छाया एक कहाँ और क्यों पड़ती है। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि मनुष्य की छाया हिरोशिमा पर गिराया गया परमाणु बम के कारण पड़ी हुई है। जैसा कि देख सकते हैं कि मनुष्य की छाया हिरोशिमा पर गिराया गया परमाणु के कारण पड़ी हुई है। मानव निर्मित बम ने मानव को तबाही कर घर में ढकेल दिया। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि मानव के द्वारा बनाया गया बम मानव को चारों तरफ तबाही कर कर बर्बाद कर दिया। उस समय जब हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया गया था तब उसके उसके तीव्र गर्मी के कारण मानव के शरीर मोम के समान गल गया। जैसा कि देख सकते फ्रेंड कि बताया गया कि परमाणु इतना शक्तिशाली और विशाल था जो चंद मिनटों में मानव को भाप बनाकर सोख गया। मानो मानव एक मोम है जो पिघल गया। इतना परमाणु विशाल और शक्तिशाली था। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं पाँच नंबर प्रश्न। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं पाँच नंबर प्रश्न। पाँच नंबर प्रश्न में है, देख सकते हैं फ्रेंड कि हिरोशिमा में मनुष्य की साखी के रूप में क्या है। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि हिरोशिमा में मनुष्य की साखी के रूप में पत्थर पर लिखी हुई मानव की जलती हुई छाया है, जो अमेरिका ने परमाणु बम गिराया के ऐसी स्थिति उत्पन्न कर दी। जैसे देख सकते हैं फ्रेंड, बरसों बरस बीत जाने के बाद भी आज भी हिरोशिमा वासी त्रयोदशी का दुख झेलने के लिए विदेश साख के रूप में उपस्थिति रहने वाला कला दृश्य आज है। जैसा कि बता दें फ्रेंड कि देख सकते हैं कि हिरोशिमा में मनुष्य की साखी के रूप में पत्थर पर लिखी हुई मानव की जलती हुई छाया है, जो अमेरिका के द्वारा गिराया गया परमाणु बम की उत्पन्न कर देती है। जैसा कि देख सकते हैं कि परमाणु बम अमेरिका के द्वारा गिराया गया था, बरसों बीत जाने मतलब कई साल कई बरस बीत जाने के बाद भी आज भी आज भी उस घटना और उस दर्द को झेलने के लिए वहाँ के लोग, वहाँ के वासी आज भी उस दर्द से पीड़ित हैं। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड, तो देख सकते हैं कि उपस्थित रहने वाला कला दृश्य आज भी सिंहासन पैदा कर देता है, जैसा कि बताया गया है इसमें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में फ्रेंड देख सकते हैं, नेक्स्ट नंबर में की व्याख्या करें, देख सकते हैं एक दिन सहरसा सूरज निकला। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड की व्याख्या में क नंबर में है कि एक दिन सहरसा सूरज निकला। तो चलिए फ्रेंड इसको विस्तार पूर्वक हम लोग बताते हैं। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं आंसर में क्या लिखना है। तो प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी पाठ के काव्य खंड हिरोशिमा शीर्षक से लिया गया है, जिनके लेखक सच्चिदानंद जी यानी सच्चिदानंद हीरानंद वत्स्यायन अज्ञेय अज्ञेय जी ने वह इस पंक्तियों के माध्यम से यह बताना चाहते हैं यह बताना चाहते हैं कि 1945 में अमेरिका ने हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया, फ्रांस के साथ अपनी मित्रता का परिचय दिया था। बम विस्फोट होते ही संपूर्ण शहर की त्राही त्राही मचा गया, मानो संपूर्ण शहर त्राही त्राही मच गया। लोग गर्मी और तेज प्रकाश से लोम की तरह लोकमाम की तरह देख सकते फ्रेंड पिघल गए तथा धूप की तरह आग में ये लपेटे में चारों तरफ फैल गई और चारों तरफ विनाश विनाश हो गया। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि 6 अगस्त 1945 ईस्वी को अमेरिका द्वारा अमेरिका द्वारा गिराया गया परमाणु बम इतना विशाल और विनाशकारी था जो चारों तरफ त्राही त्राही मचा दिया। मानो मानो मानव को मोम बनाकर पिघला दिया गया और चारों तरफ इतना विशाल आग के लपेटे फैल गई कि चारों तरफ विनाश ही विनाश छा गया। किसी का कोई दुख देखने वाला नहीं था क्योंकि सभी लोग अपने ही दुख से पीड़ित थे। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं ख नंबर। फ्रेंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं नेक्स्ट नंबर प्रश्न। नेक्स्ट नंबर प्रश्न में है फ्रेंड कि ख काल सूर्य काल सूर्य रथ के पहिए के क्यों टूटकर बिखर गए हो दास दासों हिस्सा में। जैसा कि देख सकते फ्रेंड कि इस पंक्तियां के माध्यम से कवि क्या बताना चाहते हैं हम लोगों को, तो चलिए फ्रेंड देखते हैं विस्तार पूर्वक। फ्रेंड अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी पाठ के काव्य खंड में हिरोशिमा शीर्षक से लिया गया है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड, जिनके लेखक सच्चिदानंद जी, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन जी हैं, जिन लेखक इन पंक्तियां के माध्यम से यह बताना चाहते हैं यह बताना चाहते हैं कि इस नगर के मध्य में ऋतु रूपी सूर्य का टूटा हुआ भाग था। बम फटते ही विनाश का पदार्थ दसों दिशाओं में मौत बनकर नाचने लगा। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि जब 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा द्वारा हिरोशिमा द्वारा परमाणु बम गिराया गया था, उस समय दोपहर का समय था और इतना विशाल परमाणु बम था कि मानो चारों तरफ तबाही मचा दिया और मानो चारों तरफ मौत का नज़ारा ही नज़ारा है, जो चंद मिनटों में लोगों को भाप बनाकर सोख गया। तो इतना विशाल परमाणु 6 अगस्त 1945 में अमेरिका के द्वारा हिरोशिमा जापान पर गिराया गिराया गया था। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं गन नंबर। गन नंबर में देख सकते हैं फ्रेंड कि क्या दिया हुआ है। तो फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं टेंथ क्लास का लेटेस्ट अपडेट वीडियो बनाऊं आप तक पहुंचता रहे और आने वाले एग्जाम में आपको सहायता मिले। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं गन नंबर। गन नंबर में कि मानव का रचा हुआ सूर्य मानव को भाप बनाकर सूखा गया। तो जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि मानव का रचा हुआ सूरज मानव को भाप बनाकर सूख गया। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं विस्तार पूर्वक कि प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी पाठ के काव्य खंड हिरोशिमा शीर्षक से लिया गया है, जिनके लेखक सच्चिदानंद जी, हीरानंद वत्स्यायन जी हैं। इस लेखक ने इन पंक्तियों के माध्यम से यह बताना चाहते हैं, यह बताना चाहते हैं कि मानव जिन बमों को अपना आदर्श मानता था वह सूर्य का प्रकाश मानव का विनाश बनकर मानव को मोम की तरह पिघला दिया। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि परमाणु को इतना शक्तिशाली बताया गया है जो चंद मिनटों में मानव को भाप बनाकर सोख गया, मानो मोम की तरह एकदम पिघला दिया गया। तो चलिए फ्रेंड देख सकते हैं सात नंबर प्रश्न। सात नंबर प्रश्न में है फ्रेंड कि आज के युग में इस कविता की प्रासंगिकता स्पष्ट कीजिए। देख सकते हैं फ्रेंड कि प्रस्तुत कविता हिरोशिमा आज भी इतिहास में पूर्ण रूप से सम्मिलित है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड, क्योंकि आज भी सारा विश्व मानवीय और स्तरों का निर्माण में जुटा हुआ जुटा हुआ जुटा हुआ है। आज भी सारा विश्व नए नए विनाशकारी शास्त्रों का निर्माण कर रहे हैं। आगे इस पर मानव आज भी रुकावट नहीं डालेगा तो इस स्तर से सदा के लिए मनुष्य का नामो निशान समाप्त हो जाएगा। जैसा कि देख सकते फ्रेंड कि मानव के द्वारा यह बनाया गया परमाणु बम मानव को विनाशकारी और साबित हुआ। तो देख सकते हैं फ्रेंड कि किस तरह मानव के द्वारा बनाया हुआ यह परमाणु बम मानव को भाप बनाकर सोख गया। तो चलिए फ्रेंड, देख सकते हैं फ्रेंड, आज के लिए इतना ही। फ्रेंड हमारे वीडियो को लाइक कर दे और शेयर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड, देख सकते हैं हम लोग आज लेसन सात का सब्जेक्टिव लेकर आए हैं। अगर आप ऑब्जेक्टिव का तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम में जाकर DK life study zero one search करिए, DK Life Study देख सकते हैं फ्रेंड, लिखिएगा टेलीग्राम में DK life study zero one zero one, वहाँ टेलीग्राम में जाकर सर्च करिए और वहाँ से आप ऑब्जेक्टिव का बेहतरीन तैयारी करवाया जा रहा है हमारे DK Life Study पर। तो फ्रेंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।